अस्सलाम वालेकुम, welcome to Farheen cookings for you YouTube channel. आज मैं आपके साथ Sewai upma की रेसिपी शेयर करूंगी, जो कि एक बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही आसान रेसिपी है। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने कुकिंग ऑयल डाल दिया है एक पैन में, जो कि तकरीबन मैंने फोर टेबलस्पून कुकिंग ऑयल लिया है। तो इस ऑयल में हम ये सबसे पहले मूंगफली ऐड कर देंगे और इसे हमें फ्राई कर लेना है। तो इस पीनट्स को हमें मीडियम फ्लेम पर क्रिस्पी होने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। और जैसे ही अच्छे से फ्राई हो जाएंगी, थोड़ी सी ये क्रिस्पी हो जाएंगी, तो इसमें हम ये करी पत्ते ऐड कर देंगे। इसे भी हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। तो ये करी पत्ते मैंने तकरीबन दस से बारह लिए हैं। और जैसे ये करी लीव्स फ्राई हो जाएंगे तो इसमें हम ये प्याज ऐड कर देंगे। प्याज मैंने एक छोटी मीडियम साइज़ के लिए है, बारीक चॉप की हुई। तो इस प्याज को हमें लाइट गोल्डन या फिर ब्राउन होने तक हमें इसे नहीं पकाना है, बस हमें इसे हल्का सा सॉफ्ट कर लेना है। बस प्याज का कच्चापन ख़त्म होने तक हमें इसे पका लेना है। और जैसे ये प्याज थोड़ी सी फ्राई हो जाएगी तो इसमें हम ये बारीक चॉप किया हुआ टमाटर ऐड कर देंगे, एक मीडियम साइज़ का। और फिर इसी के साथ ही हम इसमें कुछ सब्जियां भी ऐड करेंगे। तो ये मैंने एक मीडियम साइज़ का छोटा सा गाजर लिया था, जिसको मैंने इस तरह से बारीक चॉप कर लिया है, तो ये हम इसमें ऐड कर देंगे। और इसी के साथ ही हम इसमें ये बारीक चॉप की हुई शिमला मिर्च भी डाल देंगे। और ये मैंने तीन से चार हरी मिर्च ली थी, इसको भी मैंने बारीक चॉप कर लिया है, तो ये भी हम इसमें ऐड कर देंगे अभी। और फिर इसमें हम ये टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक भी ऐड कर देंगे और फिर मिक्स कर लेंगे इसे। तो जब तक कि ये सब्जियां हल्की सी सॉफ्ट नहीं हो जाती उतनी देर हम इसे मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। तो यहाँ पर ये सब्जियां पकती रहेंगी, उतनी देर में हम दूसरी साइड पर एक कढ़ाई में थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डाल देंगे। और जैसे ये ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो इसमें हम ये सेवई डाल देंगे। तो ये सेवई को हमें बस हल्का सा कलर आने तक भून लेना है। तो ये बारीक सेवई हमने नहीं ली है, ये थोड़ी सी मोटी सेवई हमने ली है, जो कि ये सौ ग्राम है। तो बस ये हल्की सी ब्राउन हो जाए उतनी देर हम इसे फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पर। तो यहाँ देखिए सेवई हमारी फ्राई हो चुकी हैं, हल्का सा इसमें गोल्डन कलर आ गया है। तो इसमें अब हम ये पानी ऐड कर देंगे। तो जो कि हम पानी इसमें एक कप ऐड करेंगे और इसे हम हल्का सा उबाल लेंगे। तो बस जैसे ही पानी में बॉईल आ जाएगा तो इसे हम छान कर निकाल लेंगे पानी से। तो यहाँ देखिए पानी में बॉईल आ चुका है और ये जो सेवई है ये पक गई है, तो इसे अब हम छान कर निकाल लेंगे पानी से। और जो सब्जियाँ हमने साइड में रखी थी पकने के लिए तो ये भी तकरीबन अब पक चुकी है, तो इसमें हम ये सेवइयाँ ऐड कर देंगे। सब्जियों को हमें पूरा नहीं गलाना है, इसमें हल्का सा क्रंच बाकी होना चाहिए, उतना हमें इसे पका लेना है। और फिर ये बॉईल की हुई सेवई इसमें डाल देनी है।
तो इसे अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारी सब्जियों में। तो सेवई डालने के बाद बस हम इसे मिक्स करते हुए एक से डेढ़ मिनट पकाएंगे और फिर ये रेडी है सर्व करने के लिए। तो बहुत ही कम टाइम में झटपट ये रेसिपी बन जाती है और बहुत ही मज़े की रेसिपी बनती है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे अपना फीडबैक देना ना भूलें। मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। और चैनल पर आप मेरे पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं किसी और मज़ेदार रेसिपी के साथ, तब तक के लिए फ़रहीन को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।